मेवाड़ में क्या हो रहा है, जयपुर में क्या हो रहा है। लेकिन फिलहाल अगर हम ओवरऑल पिक्चर की बात करें तो राजस्थान में मैच जो है वो फंस सकता है, ऐसी तस्वीर दिख रही है। तो बिल्कुल,
बड़ी खबर, बड़ी खबर, बड़ी खबर।
तो यहाँ पर राजस्थान के आंकड़े आ गए हैं।
राजस्थान के नंबर बहुत इंटरेस्टिंग है। आज तक एक्सिस के जो नंबर हैं उसके हिसाब से बहुमत का आंकड़ा दो पार्टियां पार कर रही हैं। BJP के नंबर 80 से 100, यानी ठीक वहां तक जहां त-, जहां से सरकार बन सकती है, लेकिन congress के नंबर BJP से 6 सीटें ज़्यादा हैं, 86 से 106, यानी congress की स्पष्ट बहुमत की सरकार बनती दिख रही है। लेकिन वहां राजस्थान में एक नंबर जो है वो अदर्स का है, छोटी पार्टियों का है, उनके नंबर जो हैं उनको 9 से 18 सीटें मिल सकती हैं। तो जो अदर्स है ना, माननीय निर्दलीय जो है, वो राजस्थान में एक बड़ी कड़ी साबित हो सकते हैं, क्योंकि BJP और congress की टक्कर आज तक एक्सिस के सर्व एग्जिट पोल के हिसाब से टक्कर है, लेकिन उस टक्कर में congress लीड पे है। लेकिन जो अन्य का आंकड़ा है ना, निर्दलीय और छोटी-छोटी पार्टियां, उनका नंबर जो है 10 से 20 सीटों का हो सकता है, यानी सरकार बनाने में उनका खेल पिछले बार की तरह इस बार भी इम्पोर्टेंट हो सकता है।
तो देखिए, India today My Axis का जो आंकड़ा है वो ये कह रहा है कि राजस्थान में congress ड्राइविंग सीट पर आ चुकी है।
देखिए, ये अब तक का, अब तक का सबसे इंपॉर्टेंट डेटा है। सबसे इंटरेस्टिंग खबर यही है कि राजस्थान का चुनाव फंस गया भाई। राजस्थान में ऐसा माना जा रहा था कि BJP आराम से जाएगी और इस चुनाव को जीत जाएगी। एग्जिट पोल बता रहे हैं कि आराम से छोड़ो, पहले तो पीछे है। और
लेकिन एग्जिट पोल ये कह रहा है कि इस बार रिवाज बदल सकता है।
देखिए, 30 साल
रिवाज रहा है कि हर बार बदल जाती है सरकार।
बीते 30 सालों में, यानी कि भैरों सिंह शेखावत की सरकार के बाद से अब तक वहां पर हर 5 साल बाद सरकार बदल जाती है। वर्तमान में, आ, अशोक गहलोत की सरकार है, congress की सरकार है, लेकिन हर बार यह कहा जाता है कि कोई ना कोई नारा, कोई ना कोई नाराजगी होती है। इस बार अशोक गहलोत के खिलाफ ऐसी कोई नाराजगी नहीं थी। इवन दो कि जितने भी सर्वे हुए उसमें सबसे बेस्ट सीएम यानी कि चॉइस में वो सबसे आगे नजर आते थे। और अगर यहां पर congress जीतती है तो उसकी वजह सिर्फ और सिर्फ एक होगी, वो है चिरंजीवी योजना। सिर्फ और सिर्फ एक, उसका नाम है चिरंजीवी योजना, जिसको लेकर भारत जोड़ो यात्रा में भी Rahul Gandhi ने तारीफ करी, अभी भी तारीफ करी और बरकरार लगातार अगर किसी चीज की जिक्र जो है राजस्थान से पूरे देश में की जा रही है तो उसका नाम है चिरंजीवी। और एक और OPS, old pension scheme, old pension scheme का भी डंका जो है वो राजस्थान में अशोक गहलोत की सरकार ने सबसे पहले बचाया। और सबसे बड़ी बात, जब वो गुजरात चुनाव लड़ने गए थे, मुझे ध्यान है पिछली बार, तो उन्होंने कहा था कि मॉडल स्टेट जो है वो राजस्थान है, राजस्थान से सीखना चाहिए सबको। जी
राजस्थान में जो 5 साल में सरकार पलटने और बदलने का रिवाज है ना, वो हो सकता है कि इस बार ना बदले। ये जो नंबर आज तक और एक्सिस के है ना, वो पिछले जो इतने चुनाव हुए उसमें एक्सिस की विश्वसनीयता काफ़ी ऊपर रही। आज तक सबसे बड़ा चैनल है और इस लिहाज से वो जो नंबर आ रहे हैं वो बाकी सारे चैनलों के एग्जिट पोल से अलग आ रहे हैं। इसलिए हो सकता है कि Rajasthan की तस्वीर कुछ बदली सी लगे और हो सकता है कि रिवाज न बदले।